उसमें वंदे भारत एक अपने आप में बड़ा उधारण है और छठी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी जंडी दिखाते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यह नागपूर से बिलासपूर को जोड़ेगी मैज 5 घंटे 20 मिनट में पहुँचाएगी तमाम सुविधाओं से लैस है यह वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी जंडी दिखाते हुए उनके साथ में तमाम गड़मान नेता जो हैं वो मौजूद हैं राश्ट्रों के मुख्यमंत्री उप्व मुख्यमंत्री राजपाल और तमाम जो दिगज नेता है वो भी वहां मौजूद हैं ये ट्रेन अब अपने गंतव के लिए चल पड़ी है प्रधान मंत्री ने इसको हरी जंडी दिखाई है तो एक और इतिहास रचा गया है इस वक् करके यात्रा करके तो वंदे भारत चटी वंदे भारत की सौगात देश को मिली है नागपूर से ब्लास्पूर जाएगी वाया राइपूर और महज 5 गंटे 20 मिनट में ये यात्रा तहहोगी जो 7 गंटे 8 गंटे की पहले यात्रा होती थी वो इस शांदार सुविधा जनक त्रेन में महझ 5 गंटे 20 minute में तहहो सकेगी प्रधानमंत्री रीज्ट मोधी जो यातरी बेटे हैं वो हाथ हिलाकर उनका अभिवादन कर रहे हैं और प्रधानमंत्री भी उनका अभिवादन सुएकार कर रहे हैं बेहाद महत्पून क्षण है ये इस लिहाद से भी कि भारतिय रेलवे में जो आमूल चूल परिवर्तन की शुरुवात की बात कही गई थी वो अब उसका मूर्त रूप में वो दिखाई पढ़ने लगी है और एक के बाद एक वंदे भारत ट्रेने हम देख रहे हैं कि लगभ भर में 27 से अधिक भूट्स पर इनको चलाया जाएगा और खास तोर पर जो ट्रेन की सुविधाओं की को बढ़ाने की बात कही गई है वो बहुत उच्चितम स्तर पर ले जाया जा रहा है ये सेमी हाइस्पीड ट्रेन है 180 किलोमीटर प्रदी घंटे तक इसकी गती हो सकती ह तो इतिहास रचा गया है चटी वंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेन को प्रदानमंत्री नरेंद मूदी नागपूर से के रेलवे स्टेशन से हरी जंडी दिखाकर रवाना किया है प्रदानमंत्री ने और यात्री बेहद उत्साहित है ये इस ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं और उसके साक्षी प्रधानमंत्री स्वैम बन रहे हैं इससे बड़ा और अविस्पनड़ी एक्षन किसी के जीवन में क्या कुछ हो सकता है ये समझा जा सकता है तो इस इतिहास के साक्षी बने हैं वो सब यात्री जो इस ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं और उसके साथी साथ त वो गुजर रही है प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर मौजूद जो लोग हैं उनका स्वागत करते हुए उनका अभिवादन करते हुए उनका हाथ हिलाकर अभिवादन करते हुए कि एक नाथ शिंदे महराष्ट को मूठ मंत्री राजपाल केंद्रिय मंत्री निदिन गटकरी उपमोख्य मंत्री और प्रधार मंत्री को रेलवे से जुड़ी हुए एक तस्वीर भी यहां भेट की जा रही है जिसमें रेलवे की जो एक जो विकास सुमिधाएं हैं उसका खा है तपून है ये खशन रेलवे की काया कल्ब के लिए हमारे संभाता जिस तरह से बता रहे थी कि 2014 में एक महीने में महज 12-13 किलोमेटर का ट्रैक बिचाया जाता था और अब एक सब्ताह में 40-45 किलोमेटर का ट्रैक बिचाया जा रहा है पूरे देश में जो हेरिटेज रू लगभग लगभग पून किया गया है बहुत तेजी से विदूती करन किया जा रहा है तो इस तरह से जो ट्रेनों की गती है वो बढ़ी है और अब सेमी हाइस्पीड ट्रेंस का दोर आ गया है और भारत एक के बाद एक नई सेमी हाइस्पीड ट्रेंस का साक्षी बन रहा है ये च्छटी सिमी हाइस्पी ट्रेन वंदे भारत एक्सप्रेस जो अपने आप में तमाम खूबियों को समेटे हुए है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने नाकपुर के स्टेशन से उसको रवाना किया बिलासपुर तक जाती है ये ट्रेन जाएगी रायपुर के रास्ते पांच घंटे 20 मिनट का इसका सफर रहेगा